दोस्तों, Aadhaar card based UPI registration की फैसिलिटी तो शुरू हो चुकी है, यानी कि अब आपको यूपीआई रजिस्ट्रेशन के लिए डेबिट कार्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चाहे आपके पास डेबिट कार्ड है नहीं है, आपने कभी लिया भी नहीं है, फिर भी आप यूपीआई रजिस्ट्रेशन तो कर ही सकते हैं आधार कार्ड के ज़रिए। और इसकी मैंने लाइव वीडियो आपको बनाकर दे दी है। दो चार वीडियो इससे रिलेटेड हमने डाले हैं जहां पर आपके सारे डाउट्स को हमने क्लियर करने की कोशिश की है, इसलिए एक बार चैनल को जरूर चेक करिएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट जरूर करिएगा। लेकिन आज के इस वीडियो में हम इस डाउट को क्लियर करेंगे कि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे उस वीडियोस पे कि हमारे State Bank of India में कब आएगी, bank of Baroda में ये फीचर कब आएगी, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ दो ही बैंक में इस फैसिलिटी को शुरू किया गया है। फिलहाल Central Bank of India और कॉस्मोस बैंक में Aadhaar card based UPI registration की फैसिलिटी एनपीसीआई ने दिया है भीम ऐप के जरिए। और अभी जो है गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, व्हाट्सएप पे, कोई भी एप्लीकेशन के जरिए आप जो है Central Bank of India में भी Aadhaar Based UPI registration नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह फिलहाल भीम ऐप के अंदर ही अवेलेबल है। और भीम ऐप का भी लेटेस्ट वर्जन जो कि 296 है, 295 जो कि फरवरी का अपडेट है उसमें नहीं मिलेगी। 8 अप्रैल के जो अपडेट है 296 उसमें यह फीचर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको बाकी के बैंक्स में कब देखने को मिलेंगे, चाहे आपके पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आपके पास अकाउंट हो, HDFC हो, ICICI, Axis bank, bank of Baroda, bank of India, मतलब कोई भी बैंक है, सब में आपको ये फीचर देखने को मिलेगी। लेकिन कब, इससे रिलेटेड मैंने एक जानकारी इकट्ठा करी है दोस्तों। मैंने भीम को यानी एनपीसीआई को यहाँ पे टैग किया ट्विटर पे और उनसे पूछा कि बाकी में कब आएगी, तो उन्होंने देख सकते हैं आप यहाँ पर रिप्लाई किया है कि अभी फिलहाल Central Bank of India और कॉस्मोस बैंक के साथ उनकी पार्टनरशिप हुई है इस इस फीचर को लेके। बाकी के बैंक में ही आपको जो फीचर है ये वाला यूपीआई बेस्ड आधार रजिस्ट्रेशन की, वो बहुत जल्द ही देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर रिस्पॉन्ड देख सकते हैं, जवाब आया है। अब इस आधार पे हम कह सकते हैं कि आपको इन सारे बैंक्स में Central Bank of India और कॉस्मोस बैंक को छोड़ दे, उसके अलावा कोई भी बैंक में नहीं है, pnb हो या फिर जो भी हो, तो इन सारे बैंक में ना आपको बहुत जल्द ही ये फीचर देखने को मिलेंगे। अब मैक्सिमम टाइम की मैं बात कर लूँ ना, तो वैसे तो 15 मई के अंदर ही सारे बैंक को ये फीचर दे देना है, लेकिन अब चूंकि यहाँ पर 15 अप्रैल निकल चुका है तो अब एक महीने का वक्त बचा हुआ है और इस एक महीने में, और मुझे नहीं लगता है कि एक महीना लगेगा, क्योंकि आपको हो सकता है तो अगले सप्ताह तक जो है ये feature State Bank of India और HDFC बैंक के साथ साथ आईसीआईसीआई और Axis Bank में देखने को मिले। साथ ही साथ bank of Baroda में सबसे पहले ये आना था फीचर, तो इसमें डिले हो चुकी है, तो हो सकता है कि Bank of Baroda में, मतलब 5-6 मेन जो आपका आ, कह सकते हैं जो बैंक है उसमें आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो प्राइवेट बैंक हो या फिर सरकारी bank. State Bank of India में तो आएगी ही, फिर Bank of Baroda में आएगी, फिर H D F C, I C I C I, Axis bank और उसके बाद कोटक महिंद्रा बैंक, इन सब बैंक्स में आपको देखने को मिलेंगे। और हाँ, अगर आपके पास यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ग्रामीण बैंक का खाता है ना, तो वो आपको सेंट्रल बैंक से ही टैग है, इसलिए एक बार ग्रामीण बैंक का खाता है तो एक बार सेंट्रल बैंक में आप UPI registration करके देखें, चूँकि ग्रामीण बैंक में यूपीआई की फीचर नहीं दी जाती है, ये सब किसी तरह की फीचर आपको नहीं मिलती है, नेट बैंकिंग वगैरह। तो इसलिए अगर आप ग्रामीण बैंक में चाहते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि मिलेगी आपको ये फीचर, लेकिन इसके अलावा बाकी के सब बैंक्स में आपको अगले सात से पंद्रह दिन के अंदर ही देखने को मिलेंगे। State Bank of India में तो बहुत जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट जरूर करिएगा। जैसे ही स्टेट बैंक में ये फीचर, चाहे बाकी के कोई भी बैंक में आती है, आपको वीडियो हम ज़रूर देने की कोशिश करेंगे।